हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel smart engineer पर। मेरा नाम है राधे, मैं आज एडवांस सर्विंग सब्जेक्ट से रिलेटेड theodolite चैप्टर के ऊपर एक नया वीडियो लेकर के आया हूं। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में रहे Bell icon को जरूर प्रेस कर दीजिए कि ऐसे आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे सारे लेक्चर के पीपीटीज और नोट्स को लेना चाहते हो तो आप हमारे इंस्टाग्राम पेज के थ्रू ज्वाइन हो सकते हो, जिसका लिंक यहाँ पर नीचे मेंशन किया है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं fundamental axis of theodolite and their relationship. जी हाँ फ्रेंड्स, कौन-कौन से Fundamental axis हैं और उसके क्या कुछ रिलेशनशिप हैं। जी हाँ, theodolite के साथ में जो हमारा प्रोजेक्ट करते हैं उसके साथ में तो हमारा क्या कुछ उसका रिलेशनशिप है, आज हम अच्छी तरह से जानेंगे। पहले जान लेते हैं कि Fundamental axis कौन-कौन सी होती हैं, जिसमें से हमारा यहाँ पर पहला एक्सिस निकल करके आता है vertical axis, फिर इसके बाद फ्रेंड्स हमारा दूसरा एक्सिस निकल करके आता है Horizontal axis, जिसे हम ट्रूनियन एक्सिस और ट्रांजिट एक्सिस भी कहते हैं। साथ ही साथ फ्रेंड्स हमारा तीसरा एक्सिस निकल करके आता है Line of collimation, जिसे हम लाइन ऑफ साइट के नाम से भी जानते हैं। और फ्रेंड्स हमारा चौथा एक्सिस निकल करके आता है एक्सिस ऑफ प्लेट लेवल, और पांचवा एक्सिस है एक्सिस ऑफ अल्टीट्यूड लेवल। तो फ्रेंड्स ये कहाँ पर आए हुए होते हैं, थोड़ा हम यहाँ पर ड्राइंग की मदद से समझते हैं। जी हाँ, ये फ्रेंड्स जो आप ड्राइंग देख पा रहे हो, ये ड्राइंग है फ्रेंड्स हमारा theodolite के इनर पार्ट का, मतलब कि जो अंदर में रहते हैं एक्सिस, जो अंदर तैयार होते हैं, उसका ड्राइंग यहाँ पर बताया हुआ है। यहाँ पर भी है, ये थोड़ा मतलब कि कलरफुल ड्राइंग है, और यहाँ पर लाइन डायग्राम के टाइप का कुछ है। ये भी लाइन डायग्राम ही है, लेकिन थोड़ा अंदर से मतलब सादे टाइप में लिया है। इसमें जा-, जानकारियाँ ज़्यादा थी, मतलब जो भी नाम निर्देशन थे, जो भी यहाँ पर नाम बताए हुए हैं वो थोड़े ज़्यादा है, इसलिए मैंने इसको भी रखा है। तो यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं, पहले पहले देखते हैं कि कौन कौन से एक्सिस कहाँ पर आए हुए हैं। तो ये फ्रेंड्स देख सकते हो vertical axis लिखा हुआ है, तो ये जो पूरी एक्सिस है ये vertical axis कहलाती है। और इसके बाद फ्रेंड्स ये एक्सिस जो आप देख रहे हो, जिसे हम कहते हैं Horizontal axis, साथ में इसे ट्रूनियन एक्सिस भी कहा जाता है। जी हाँ, और ट्रांजिट एक्सिस भी। क्यों फ्रेंड्स ट्रूनियन और ट्रांजिट एक्सिस कहा जाता है? क्योंकि फ्रेंड्स जो हमारा ये टेलीस्कोप रहता है वह इसी एक्सिस के आधार पर घूमता है। जी हाँ, अगर हमें, अ, स्विंगिंग कराना हो, स्विंगिंग यानी कि फ्रेंड्स की फेस लेफ्ट से फेस राइट कन्वर्ट करना हो तो उसे स्विंगिंग कहते हैं। और फ्रेंड्स अगर हमें स्विंगिंग कराना हो मतलब इस, तो इसी एक्सिस के आधार पर हमारा जो टेलीस्कोप है वो घूमता है। और इसके बाद फ्रेंड्स बात की जाए, आगे हमारा आता है और कौन सा एक्सिस थे फ्रेंड्स, इसके, इसके बाद था फ्रेंड्स हमारा Line of collimation. तो जी हाँ फ्रेंड्स, जो हमारा ला-, जो हमारा एक्सिस हमारा आईपीस से होते हुए जो क्रॉस हेयर, क्रॉस हेयर के सेंटर में से जाए और साथ ही साथ जो ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिव लेंस के सेंटर में से निकले, उसे Line of collimation एक्सिस कहा जाता है, जो हमारा टेलीस्कोप के अंदर पाया जाता है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये एस लिखा है Line of collimation या फिर लाइन ऑफ साइट, ये यही एक्सिस है हमारा। और फ्रेंड्स इसके बाद था हमारा यहाँ पर एक्सिस ऑफ प्लेट लेवल। जी हाँ friends, axis of plate level मतलब कि जो हमारा बबल ट्यूब रहता है, यहाँ पर देख सकते हो इसमें बताया है, जो ये हमारा बबल ट्यूब है जो बबल ट्यूब जब जब हमारा बबल ट्यूब सेंटर में रहता है और जब बबल ट्यूब सेंटर में आ जाए और उससे उससे हमारा टेंजेंशियल जो लाइन तैयार हो उसे कहते हैं एक्सिस ऑफ प्लेट लेवल, और साथ ही साथ इसी को ही कहते हैं एक्सिस ऑफ अल्टीट्यूड लेवल। जी हाँ फ्रेंड्स, दोनों नाम इसके लिए यूज में लिए जाते हैं। और फ्रेंड्स बात की जाए इसके बाद तो यहाँ पर लिखा है, जैसे कि अगर बताना हो पेपर में तो ऐसा लिख सकते हैं कि horizontal axis perpendicular to the vertical axis, मतलब कि जो हमारा Horizontal axis है, सॉरी जो हमारा Horizontal axis है वो हमारा यहाँ पर 90 डिग्री है, मतलब कि परपेंडिकुलर है किसके, वर्टिकल, vertical axis के। और साथ ही साथ यहाँ पर क्या लिखा है कि line of, line of axis perpendicular to the vertical axis, मतलब लाइन ऑफ एक्सिस, मतलब कि लाइन ऑफ एक्सिस कौन सा फ्रेंड्स, लाइन ऑफ एक्सिस मतलब लाइन ऑफ साइट। जी हाँ, line of sight, line of collimation कहिए तो फ्रेंड्स वही है लाइन ऑफ एक्सिस यहाँ पर बताया गया है। लाइन ऑफ एक्सिस को ही यहाँ पर कहते हैं लाइन ऑफ साइट। और फ्रेंड्स इसमें बात करूँ तो लाइन ऑफ साइट हमारा जो रहेगा वो हमारा हो जाएगा 90 डिग्री किसके, vertical axis के, वही यहाँ पर लिखा हुआ है। पेपर में इसको लिखा जाता है, इसमें सिंबल बताया जाता है 90 डिग्री का। 90 डिग्री का सिंबल कुछ इस तरह से आप बता सकते हो, मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा। जी हाँ, ऐसे रखता है और इसके बाद बताया जाता है परपेंडिकुलर का यह सिंबल रहता है। फ्रेंड्स कुछ इस तरह से परपेंडिकुलर का सिंबल बना करके भी आप लिख सकते हो। और इसके बाद बात करूँ फ्रेंड्स, जी हाँ, तो इसके बाद फ्रेंड्स आता है हमारा यहाँ पर कि axis, axis of altitude level must be parallel to the line of sight. जी हाँ फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारा वर्टिकल सर्कल हो गया और वर्टिकल सर्कल का जो बबल ट्यूब होगा उसका भी एक्सिस जो बबल ट्यूब से टेंजेंशियल होकर के तैयार होगी कुछ इस तरह से तैयार होगी। और कह रहा है यहाँ पर कि axis of altitude level must be parallel to the line of sight. तो यहाँ पर देख सकते हो ये दोनों लाइन एक दूसरे के पैरेलल है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स इसी को कहते हैं यहाँ पर, मतलब कि अगर ये वाले पॉइंट को लिखना हो तो ऐसा बताया जा सकता है कि axis of altitude level must be parallel to the parallel to the line of sight. अब इसके बाद आगे चलें फ्रेंड्स और जो जो पॉइंट थे मतलब यहाँ पर लिख करके रखे हैं, अगर पेपर में आप लिखना चाहें तो इस तरह से उस पॉइंट को यहाँ पर लिख सकते हैं। इन पॉइंट के ऊपर मैं पढ़ लेता हूँ जिससे कि आपको क्लियर हो जाए कि कौन कौन सा पॉइंट हमने यहाँ पर ले लिया। तो यहाँ पर जिस तरह से मैंने बताया था कि the axis of the axis of the plate level must be lie in the plane perpendicular vertical axis. जिस तरह से मैंने बताया कि जो हमारा यहाँ पर प्लेट लेवल रहेगा उसके परपेंडिकुलर में हमारा आ जाएगा vertical axis, जो हमारा प्लेट लेवल यानी कि जो हमारा बबल ट्यूब का टेंजेंशियल लाइन जाएगा उसे कहते हैं प्लेट लेवल एक्सिस, तो वो हमारे यहाँ पर परपेंडिकुलर होगा vertical axis के। और फ्रेंड्स इसके बाद आता है हमारा कि the horizontal axis must be perpendicular to the vertical axis, जैसे कि मैंने बताया Horizontal axis के परपेंडिकुलर में रहेगा हमारा vertical axis. अब इसके बाद क्या है फ्रेंड्स कि line of collimation must be at right angle to the horizontal axis, मतलब Horizontal axis के ही Line of collimation हमारे यहाँ पर क्या रहेगा, राइट एंगल यानी कि 90 डिग्री रहेगी। देख लेते हैं Horizontal axis का। जी हाँ फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारा Horizontal axis है और ये हमारा Line of collimation है। तो देख सकते हैं एक दूसरे के यहाँ पर 90 डिग्री बताया हुआ है। जी हाँ फ्रेंड्स, अब इसके बाद फ्रेंड्स क्या है यहाँ पर कि the axis of altitude level must be parallel to the line of collimation. ये भी मैंने आपको बता दिया कि अल्टीट्यूड लेवल यानी कि जो हमारा बबल ट्यूब है जब सेंटर में रहेगा तो टेंजेंशियल होगा लाइन, तो उसके यहाँ पर पैरेलल होगा और हमारा कौन सा पैरेलल एक्सिस कौन सा हमारा तैयार होगा, Line of collimation, जो मैंने यहाँ पर आपको अभी बताया, ये दोनों का समझा करके। अब इसके बाद फ्रेंड्स हमारा आगे देखें तो आगे क्या है फ्रेंड्स कि the vertical circle vernier must be read zero when the line of collimation is horizontal. मतलब कि फ्रेंड्स जब हमारा यहाँ पर Line of collimation, जी हाँ, जो हमारा Line of collimation है वो हमारा जब हॉरिजॉन्टल में होगा तब हमारा जो यहाँ पर वर्नियर जो रहेगा वर्टिकल सर्कल वर्नियर का जो रीडिंग रहेगा उसमें हमारा वहाँ पर क्या दर्शाएगा, जीरो, शून्य। जी हाँ फ्रेंड्स, उसमें रीडिंग हमारी जीरो दिखाएगी। तो ये सारे थे हमारे यहाँ पर Fundamental axis. जी हाँ फ्रेंड्स, और उसके क्या कुछ रिलेशनशिप थे कुछ मैंने यहाँ पर आपको बता दिए। और फ्रेंड्स इसके रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे पूछ सकते हो। आज की वीडियो में यहीं तक रखते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ज़्यादा लंबा नहीं लेते हैं। तो फ्रेंड्स अगर इसके रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे सीधा कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो, मैं आपके कमेंट को देखूंगा और आपको भी समझाऊंगा। और फ्रेंड्स आज का वीडियो आपने देखा, इसके लिए thank you so much for watching my video. तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। और फ्रेंड्स आज की वीडियो को वीडियो और आपको पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को subscribe कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and good bye.